आपका बहुत बहुत स्वागत है काफी दिनों से हमें लोग बता रहे हैं कि आप वीगन मिल्क और वीगन कर्ड करके दिखाईए तो उसके वीडियो बनाने जा रहे हैं पहले बनाएंगे वीगन मिल्क तो आज मैं बनाने वाली हूँ आमन मिल्क बादाम का दूद बनाने वाली हूँ चलो देखते हैं बादाम का दूद बनाने के लिए क्या-क्या सामगरी लगने वाली है तो इसके लिए हमें लगने वाले हैं बादाम जो मैंने ओवरनाइट भिगोए हैं अच्छे से धोए हैं छिलका निकाला है फिर इसे धोए हैं और पूरा पानी निकालके ये लिया है मैंने उसी के साथ आफकोर्स पानी लगने वाला है हमें तो अगर मैं एक कप बादाम मैंने लिया है और उसके लिए मैं तीन कप पानी डालने वाली हूँ और इसी के साथ थोड़ा सा चुटकी भर नमक डालने वाली हूँ तो चलो बनाते हैं बादाम का दूध। बहुत ही सिम्पल सी प्रोसेस है। हम ब्लेंडर में ये बादाम ले रहे हैं और उसी के साथ मैं इसमें पहले एक ही कप पानी डालने वाली हूँ। मैं भी पहले आधा ही कप डालती हूँ। देखती हूँ। एक कप लिया है मैंने पानी और पहले आधा ही कप पानी डाला है। ग्राइन करूँगी और धीरे धीरे में पानी की क्वांटिटी बढ़ाते जाओंगी। आधा कप पानी लेने वाली हूँ। बाकी का जो आधा कप है वो में डाल रही हूँ। फिर से ग्राइंड करते हैं। हमें अच्छे से महीन पेस बनानी है तो चलो देखते हैं थोड़ा सा पीसेस है अभी भी तो मैं और थोड़ा सा पानी डालने वाली हूँ। एक कप लेती हूँ लेकिन धीरे धीरे ही आड़ करने वाली हूँ। जो भी पीसेस धक्कन में चिपके हुए है वो भी मैं निकाल रही हूँ अच्छे से और फिर से वो डालने वाली हूँ निक्सी में। देखते हैं ये महीन पीसा है के नहीं। बहुत ही अच्छे से उसकी पेस बन गई है। अभी हम क्या कर सकते हैं यह मैं आपको बताती हूं जो छानना चाहते हैं वो छान सकते हैं लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाली हूं वो मैं इसमें निकालने वाली हूं और इसी में पानी आड़ करने वाली हूं अच्छा पहले मैं थोड़ा सा पानी आड़ करके मिक्स करती हूं मिक्सी में ही ब्लेंड करती हूं और फिर यह दो कप पानी गया है इसके अंदर अभी मैं एक बार फिर से मिक्सी चलाओंगी अभी दो कप पानी से हमने यह ग्राइन किया है मैं एक चुटकी भर नमक डालने वाली हूं और इसी में यह जो तैयार दूद है वो ट्रांसफर कर रहे हूं काफी गाढ़ा है और इसमें हम और एक कप पानी डालने वाले है अच्छे से मिक्स करने वाली हूं यह हो गया हमारा आमंड मिल्क नहीं तो बादाम का दूद तैयार यह मैंने च्छाना नहीं है तो शायद हम अगर गरम करने लगेंगे तो वो गाढ़ा बनτα जाएगा तो इसलिए हम क्या कर सकते हैं अगर हमें गरम या लुक वार्म दूद चाहिए तो पहले वाला जो हमने पीसा है एक या सवा कब पानी डालके उसके बाद बाकी का जो पानी है वो गरम पानी डालेंगे जब हम वो पानी गरम पानी डालेंगे तो इसका टेंपरेचर भी बढ़ेगा और हमें गरम दूद मिल जो है वो हलका सा गरम करना है, all these milks, ये भी, coconut milk भी, अगर हम गरम करते हैं, तो वो फट जाने के चांसे से, तो continuously हिलाते रहना है, और boil नहीं करना है, बस गरम ही करना है हलका सा, ठीक है, तो इससे तो अच्छा है, कि हम पल्प के साथ दूद लेंगे, और उसमें गरम पानी डा ठीक है, तो I hope you like this recipe, और आसान है, बनाने में आसान है, एक बार आप बना के ये फ्रीज में रख सकते हैं, और ज्यादा नहीं बनाना है, क्योंकि ज्यादा लेना भी नहीं है, हमें सब को मालूम है कितना लेना है, everything in moderation, कभी भी ये नहीं भूलना है, अगले हफते, और एक नई रेसिपी वीगन मिल्क की लेके आऊंगी, तब तक के लिए, बाई बाई